नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो सिर्फ पुर्षों के लिए है क्योंकि आज हम आपको एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताने वाले हैं जो सिर्फ अफरीका के जंगलों में पाई जाती है और इस जड़ी का नाम है मुलंदो यह जड़ी पुर्षों की सभी प्रकार की मर्दाना कमजोर जड़ी नपुन सकता और यौन रोक को दूर करती है इस जड़ी बूटी पर काफी सारे सोध हो चुके हैं और यह इस्पेश्ट हो चुका है कि यह जड़ी पुरुशों के लिए एक बरदान है यह एक प्रकार की जड़ होती है जिसके अंदर काफी सारे औस्दिये गुन प पाया जाता है यह एक बहुती बढ़िया एंटी ऑक्सिडेंट है अफरीका में बहुत ज्यादा प्रियोग किया जाता है और इसको एक कामो तेजक दवा के रूप में प्रियोग किया जाता है कहीं कहीं पर इसका उपियोग खाद्दे परदार्तों में भी किया जाता है इस लिंबाब्वे में भी इसको एक कामो तेजक दवा के रूप में प्रियोग किया जाता है। यह शारिक और मानसिक कमजोरी को दूर करती है। इसकी जड़ खाने में कड़वी, कसेली और मीठी होती है। कुछ लोग मुलंडो का उपियोग चाय के रूप में भी करते हैं, जो एक मीठा वनीला जैसा स्वात देता है। और इसकी गंध भी वैनीला जैसी होती है। इसका जड़का इस्तेमाल करने से पुर्शों की इंद्रियों के साइज में बड़ोतरी होती है। नसों का धीलापन, नपुन सकता, कामो तेजना की कमी, सीगर पतन, आदी समस्यां दूर होती है। और इस जड़का पुर्योग करके काफी सारी दवाएं बनाई जाती है। और इनी दवाओं में से एक है मश्टेग। तो यह है वो मश्टेग केपसूल, जिसके अंदर मुलंदो नाम की जड़ी बूटी का प्रियोग किया गा है। साथ ही इसमें और भी काफी सारी असरकारी जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं जो एक बिसेश प्रिक्रियादवारा बनाई जाती हैं। जिससे इस केपसूल की सकती और भी कई गोना जानदा बढ़ जाती है। तता आपको पहले ही जिन से लाब होने लगता है। जिसकी पूरी जानकारी आप इनकी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। यह मश्टेक केपसूल पुरुसों की सभी प्रिकार की योन समस्याओं को दूर करता है, साइच को बढ़ाता है, सीग्र पतन और नपुन सकता को दूर करता है। तरह तरह की दवाइ खाने के बाद भी कोई फाइदा नहीं हो रहा है, तो इस दवा की पूरी जानकारी प्राप्त करें, और इसको प्रियोक करके देखें। दबा को खरीदने से पहले स्क्रीन पर दिये हुए नमबर पर आप कॉल करके इसके बारे में और अधिक जानकाली प्राप्त कर सकते हैं मश्टेक कैपसूल थीसपीज की पैकिंग में आता है और इसकी पैकिंग साधान सी है यानि कि आप इस कैपसूल को किसी के सामने भी खं सकते हैं इसको छिपाकर रखने की जरूट नहीं है इसके अंदर आप को इस तरह के गोल्डन कैपसूल निकलते हैं इस कैप्सूल को खाना बहुत ही आसान है एक कैप्सूल रोज रात को सोते समय या खाना खाने के बाद एक या आदे घंटे बाद गुन-गुने दूद के साथ सेबन करना है या फिर आप अपने डाक्टर की सला अनुसा इसको ले सकते हैं इस मश्टे कैप्सूल के इंगिडियन्स इस प्रकार हैं सतावरी, अश्वगंधा, कौँच के बीज, डाल चीनी, लॉंग, जायफल, अजवाइन, अकरकरा, शुद्ध कुचला, विदारीकंद, गोकुरू, रशिंदूर, बंग भश्म, मुकता शुक्ती तता अन्य मिलाई गई हैं, जो इस कैप्सूल को और भी ज्यादा पावरफुल और शक्तिशाली बना देती है, यह एक जानीवानी कमपनी का प्रोडक्ट है, जो आयवर्दिक दवाएं बनाती है, यदि हम इसकी MRP की बात करें, तो इसकी MRP बहुत ही जादा है, 9000 रुपे इसकी MRP है लेकिन आप चिंता ना करें, यह आपको भारी डिसकाउंट के साथ मिलेगा, यदि आप इसको खरीदना चाते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रेप्शन में इसका Best While लिंक हमने दे दिया है, यहाँ पर किलिक करके आप लगवग लगवग 50% तक का डिसकाउंट पा सकते हैं, य आपको पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें